Hello and welcome back my dear students, आप सबों को फिर से अपना यूट्यूब चैनल माँ ASHA E S point में स्वागत है। My dear students, आज की क्लास में मैं आपको 12th geography यानी कि भूगोल के प्रथम चैप्टर के सभी VVI objective question answer कराने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। तो प्रथम क्वेश्चन क्या है कि संभववाद की अवधारणा में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया? तो किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया, इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा, देखिए, प्राकृतिक घटक या मानवीय घटक या ए और बी दोनों। तो क्या होगा, इसका आंसर होगा मानवीय घटक, बी इसका आंसर होगा। देखिए, आपकी आसानी के लिए हमने यहाँ पे इसका नीचे में आंसर भी डाल दिए हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे। अब आगे है कि नियतिवाद संकल्पना में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया है? नियतिवाद संकल्पना में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया है? तो क्या होगा, प्राकृतिक घटक, मानवीय घटक, ए और बी या दोनों, क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ए और बी दोनों, यानी कि प्राकृतिक घटक भी और मानवीय घटक भी। अब आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानव भूगोल से संबंधित नहीं है? इनमें से कौन सा मानव भूगोल से संबंधित नहीं है? क्षेत्रीय विभिन्नता, मात्रात्मक क्रांति, स्थानिक संगठन या अन्वेषण एवं वर्णन। तो क्या होगा, इसका आंसर होगा मात्रात्मक क्रांति, बी इसका आंसर होगा। अब आगे है नवनिश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? नवनिश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? तो क्या होगा, रेटजेल या टेलर, हम्बोल्ट या ब्लॉस। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा बी, टेलर। अब आगे है किसने कहा मानव प्रकृति का दास है? किसने कहा मानव प्रकृति का दास है? तो क्या होगा, इसका आंसर होगा सी, एलेन सेम्पुल ने कहा था मानव प्रकृति का दास है। अब आगे है मानव भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? मानव भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? स्ट्राबो या अटालमी या हेकेल या रेटजेल। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा रेटजेल। अब आगे है कि जियोग्राफिया जनरालिस के लेखक कौन है? तो जियोग्राफिया जनरालिस के जो लेखक है वह कौन होगा? सेम्पुल या वारेनियर या रेटजेल या डार्विन। तो इसका आंसर होगा बी, वारेनियर। अब आगे है कि एंथ्रो जियोग्राफी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एंथ्रो जियोग्राफी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? रेटजेल या टिंगटन या सैंपल या जीन्स ब्रून्स। क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ए, रेटजेल। अब आगे है कि संभववाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस फ्रांसीसी विद्वान ने किया? तो संभववाद शब्द का प्रयोग जो था यह सर्व सर्वप्रथम जो है ना लुसियन फेवरे ने किया था, बी इसका आंसर होगा।
अब आगे है कि मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, ये किसने कहा? यह यह कथन किसने कहा? तो क्या होगा? रिटल या रेटजेल या टेलर या सैम्पुल। तो क्या होगा? इसका आंसर होगा सी, कुमारी सैंपल। सॉरी, थोड़ा टैपिंग में मिस्टेक हुआ है, उल्टा पुल्टा हो गया है, कोई बात नहीं, फिर भी आपको क्वेश्चन जो है ना समझ करके उसका आंसर याद रखना है। अब आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक सूचना का स्रोत नहीं है? भौगोलिक सूचना का स्रोत निम्न में से कौन सा नहीं है? तो क्या होगा? यात्रियों के विवरण, चंद्रमा से चट्टानी पदार्थों के नमूने, प्राचीन मानचित्र या प्राचीन महाकाव्य। तो इसका आंसर होगा चंद्रमा से चट्टानी पदार्थों के नमूने, बीस का आंसर होगा। अब आगे है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा भूगोल का वर्णन नहीं करता? कौन सा भूगोल का वर्णन नहीं करता? तो क्या होगा? समाकलनात्मक अनुशासन या मानव और पर्यावरण के बीच अंतर संबंधों का अध्ययन, द्वैधता पर आश्रित या प्रौद्योगिकी के विकास के फलस्वरूप आधुनिक समय में प्रासंगिक नहीं। तो इसका आंसर होगा सी, द्वैधता पर आश्रित, सी इसका आंसर होगा। अब आगे है कि आधुनिक मानव भूगोल के जनक है। आधुनिक मानव भूगोल के जनक कौन है? फ्रेडरिक रेटजेल या वारेनियस या चार्ल्स डार्विन या एलन सैम्पुल। तो इसका आंसर होगा A, Frederick Ratzel, Frederick Ratzel है इसका आंसर। अब आगे है कि नियतिवाद के विचारक कौन थे? नियतिवाद के विचारक इनमें से कौन थे? ई कॉन्ट या हम्बोल्ट या रिटल या इनमें से कोई, इनमें से सभी। तो इसका आंसर होगा डी, इनमें से सभी। अब आगे है, निम्नलिखित में से कौन कौन सा एक लोग और पर्यावरण के बीच अन्योन्य क्रिया का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो क्या होगा? मानव बुद्धिमत्ता या प्रौद्योगिकी या लोगों के अनुभव या मानवीय भाईचारा। तो इसका आंसर होगा मानव बुद्धिमत्ता। अब आगे है, भूगोल का जनक माना जाता है। भूगोल का जनक किसको माना जाता है? तो भूगोल का जनक यूनान को, एशिया को, अफ्रीका को या इनमें से कोई नहीं। तो भूगोल का जनक जो है यह यूनान को माना जाता है, ये इसका आंसर होगा। अब आगे है, रुको और जाओ निश्चयवाद की संकल्पना किसने दी? रुको और जाओ निश्चयवाद की संकल्पना किसने दी? रेटजेल या हम्बोल्ट या ब्लास या टेलर। तो इस, इसका आंसर होगा डी, टेलर ने दिया, डी इसका आंसर होगा। अब आगे है कि व्यवहारिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल, आर्थिक भूगोल अथवा सामाजिक भूगोल कौन से भूगोल के उपक्षेत्र है? तो क्या होगा इसका आंसर? मानव भूगोल या विशिष्ट भूगोल या मानव भूगोल या जीव भूगोल। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा सी, मानव भूगोल। अब आगे है कि मेक्सिको में स्थानांतरित कृषि की प्रथा को को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो रो, रोका या मिलिया या लदांग या झूम। तो इसका आंसर होगा मिलिया। मेक्सिको में स्थानांतरित कृषि को मिलिया कहा जाता है।
अब आगे है कि मानव भूगोल विचारकों के विकास की अभिव्यंजना है, न कि भौगोलिक ज्ञान के विस्तार और खोज का कोई तत्कालिक परिणाम है। यह परिभाषा किसने दी? तो यह परिभाषा जो है जीन ब्रुन्स ने दी या विडाल डी ला ब्लास ने या ई हस्टिंगटन ने या फ्रेडरिक रेटजेल ने। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा विडाल डी ला ब्लास ने। अब आगे है और ये आपके चैप्टर का अंतिमा क्वेश्चन है कि 1990 का 1990 का दशक सॉरी दस, दशक भूगोल के किस उपागम के लिए जाना जाता है? किस उपागम के लिए जाना जाता है? तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर आप लोग बताएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसका आंसर आप हमें कमेंट में बताएंगे और अपने ये वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब को चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को भी दबाएंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक जय हिंद।